दिल्ली वासियों के और से नहीं बलकि 135 करोड भारत वासियों के और से बोलने के लिए खड़ा हुआ हूँ सर इस से जादा समविधानिक गैर कानूनी कागस का टुकड़ा एक बिल के माध्यम से शायद ही आज से पहले कभी संसत भवन के भीतर लाया गया होगा और अपना वक्तविश शुरू करने से पहले मैं महाभारत के एक अंच का वर्नत करना चाहूँगा जिसे रामधारी सिंग दिनकर ने एक बहुती महत्वपूंट कविता में लिखकर बताया है जिसमें भगवान श्री कृष्ण एक शांती दूत बंग के पांडवों की ओर से ह विद्वंच बचाने को भगवान हस्तिना पुराए पांडव का संदेशा लाए भगवान कहते हैं दो न्याए अगर तो आधा दो पर इसमें भी यदि बादा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धर्ती तमाम हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर हसी न उड़ाएंगे पर दुर्योधन दुर्योधन वो भी दे ना सका आशी समाज की ले ना सका उल्टा हरी को बांधने चला जो असाध्य था उसे साधने चला जब नाश मनुच पर च्छाता है पहले विवेक मर जाता है सर इसमें दिली बिल का सार है सर हम नयाय की गुहार लगाने आपके सामने आये हैं अपने हक मांगने आये हैं अपने हक से जादा मांगने नहीं आये थार मैं अपने वक्तवय को तीन भाग में बांठता हूँ पहला कि यह बिल कैसे एक राजनेतिक दोका है political fraud है दूसरा गती रोध दिल्ली में कैसे पैदा कर देता है सर पहला राजनेतिक धोका ये कहानी है सर उन्निस सो सततर से लेकर दोजार पंदरा की चालिस लगभग चालिस साल का लंभा संघर्ष भारतिय जनता पार्टी ने दिल्ली में पूर्ण राज्य का दर्जा स्थापित करने के लिए किया 1977 में जब थर्ड मेट्रोपॉलिटन काउंसल दिल्ली में था उसमें जनता पार्टी की सरकार थी उन्होंने मता पास करकर कहा कि दिल्ली को पून्ड़ाजे का दर्ज़ा बनाएंग है लगातार पून्ड़ाजे की दर्ज़े की मांग करते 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 ये 1989 का लोक सभा का मैनिफेस्टों में बीजेपी का लाया हूँ 1989 के मैनिफेस्टों में पेज नमबर 361 पे, पॉइंट नमबर 10 पे ये खहते हैं, ग्रांट स्टेटोड टू यूटी और देली, यानि कि 1989 से लेकर लगातार ये लोग दिली को पून राजे का दर्जा दिलाने की मांग करते रहे, करते रहे, करते रहे. यहां तक कि जब 1991 में कॉंगरेस की सरकार ने दिली में विधान सवा का गठन किया, उससे भी नापरियाप्त मानते होए, लाल कृष्ण अडवानी जी, मदल लाल खुराना जी, सबने बयान दर्ज कराए, कि ये भी दिली के साथ नयाई नहीं है, दिली को पून राजे का दर् दिली को पून राजे का दर्जा दिलाने के लिए, और अंतता वो दिन आया, जिस दिन वाजपाई सरकार और वाजपाई सरकार के उप्रधान मंत्री आदरनी लाल क्रिष्ण अडवानी जी, इस सदन के भीतर एक बिल लाये, the constitutional amendment bill 2003, जो दिली को पून राजे का दर्जा देता है, ये बिल अडवानी जी, इस सदन के भीतर लाये, और कहा कि दिल्ली को अधिकार देने की जरूरत है दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा भाजपा दिलाएगी यह भी बात खतम नहीं होती सर इसके बाद 2013 के अपने मैनिफेस्टों में बीजीपी ने कहा हम पूर्ण राजी का दरजा देंगे इनकी जून 2013 में नैशनल अग्जेकिटिव की मीटिंग हुई उसमें मता पास करकर का हम दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा देंगे यहां तक कि इनके सांसद इनके सांसद डॉक्टर हर्चवर्दन ने बयान दिया कि जब अधर्निये नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बनेंगे हम दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा देंगे यह इन समने सर लगातार बाते कहीं और दिल्ली को पून राज्य का दर्जा दिलाने की मांग लगातार भारतिय जन्ता पार्टी दिल्ली वालों के सामने रखती रहे सर ये बिल सिरफ संविधान का और लोगतंतर का अपमान नहीं है ये बिल लाल पृष्ण अडवानी जी का अटल बिहारी वाजपाई जी का मदनलाल खुराना जी का सुश्मा सुराज जी का अरून जेटली जी का सबका अपमान करने का और उनके 40 साल के संघर्ष को मिट्टी में मिलाने का काम करता है सर मैं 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 मानिये ग्रह मंतरी जी का बयान लोकसभा में सुन रहा था उन्होंने कहा कि नहरू जी ने पंडित नहरू ने ये बात रखी थी कि दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा नहीं मिलना चाहिए मैं मानिये ग्रह मंतरी जी से कहना चाहता हूँ नहरू वादी मत बनिये अड़वानी वादी बनिये वाजपाई वादी बनिये और दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा देने का आज आपके पास एतिहासिक मौका है दिल्ली को पूर्ण राजी का दरजा दीजे सर इस बिल को लाने का असल कारण क्या है ये बिल क्यों लाया गया है पिछले 25 साल में दिल्ली में छे बार विधान सभा के चुनाव होई छे के छे चुनाव भारती जनता पार्टी बुरी तरीके से हारी यहां तक की 2015 और 2020 में आजाद भारत के तिहास की सबसे बड़े जनादेश की सरकार अर्विन केजरिवाल ने दिल्ली में बनाई क्योंकि ये पिछले 25 साल चुनाव नहीं जीत पाए और अर्विन केजरिवाल और रहम आदमी पार्टी के आने के बाद ये जानते हैं कि अगले 25 साल भी ये लोग चुनाव नहीं जीत पाएंगे तो सरकार को नश्च करने का काम कर रहें चाह ना रहेगी सरकार और ना रहेगा चुनावों का महत्व ना रहेगी ना रहेगा बास ना बजेगी बासुरी लेकिन मैं आज इस मन से भाजपा से अनुरोत करूँगा कि कम से कम लाल कृष्ण अडवानी जी को नयाई दीजिए कम से कम उनकी इच्छा पूरी करिए दिली को पून राज्य का दरजा दीजिए सर मेरा दूसरा भाग कि कैसे ये बिल एक संविधानिक पाप है सर पहली चीज ये अब्यूज ऑफ ओर्डिनेस मेकिंग पावर्ज है आर्टिकल 123 जो संविधान का देता संविधान ये कहता है और वाईवी चंद्रचूर साब का AK Roy versus Union of India एक बड़ा महकपून लैंडमार्ग जज्जमन्ट है जिसने कहा कि ओर्डिनेंस सिरफ आपात कालीन और विशम परिस्थितियों में लाई जाएंगे ऐसी कौन सी आपात कालीन और विशम परिस्थितियां आ गई कि आपको सुर्प्रीम कोर्ट के फैसले को आठ दिन के बीतर बदलना पड़ गया कि हम Supreme Court को भी challenge करते हैं Supreme Court के फैसले को भी नहीं मांगते आपको जो order जारी करना है करो हम चंद दिनों के अंदर ordinance लाकर उस फैसले को बदल दे They have challenged the majesty of the honorable Supreme Court sir और मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि आज कल जो ordinance लाने की जो एक फैटिश इस सरकार ने देखी चाहे वो land acquisition बिल हो चाहे वो farm बिल हो चाहे ED के director का extension हो जो यह सारी चीज़े ordinances के माध्यम से इनों ने करी थी इस बिल का हश्र भी वही होगा जो सारे पुराने बिलों का हुआ था Sir, third बिंदू कि कैसे यह बिल संगिय धांचे को erode करता है हमारा भारत का संविधान और सुप्रीम कोट का 2023 का 2018 का संविधानिक पीट का फैसला कहता है कि दिल्ली के पास एक unique federal identity है unique constitutional identity है और भारत का संविधान जो हमें संगिय धांचा देता है जो शक्तियां देता है उन शक्तियों को encroach करने का काम यह सरकार करती है हमसे अफसरशाही और तमाम शक्तियां छीन कर मैं आपको सुप्रीम कोट का वो एक वाक्य पढ़के सुनाना चाहूंगा the majority in the 2018 constitutional judge bench held that while the NCT of Delhi could not be accorded with the status of a state the concept of federalism is applicable to Delhi हम पूराज नहीं हैं लेकिन फिर भी राज्य का दर्जा एक संगिय धांचे के परिपेक्ष में दिल्ली को मिलता है उसके बाद सर इन लोगों ने तो कमाली कर दिया आज बिना सम्विधानिक संचोधा लाए संभिधान को बदल दिया मात्र एक एक एक्ट ऑपर्लिमेंट से जो आज तक शायद भारत के त्यास में कभी नहीं हुआ सर इसके बाद सर इसके बाद ये बिल पर्लिमेंटरी अंडर्माइन करता है प्रिंसिपल्स ओफ कलेक्टिफ रिस्पॉण सब्लिटी को भारत का संभिधान कहता है सार कि Permanent Executive और Political Executive मिलके लेजिश्लेचर के प्रती जवाब देही हों गे ये प्रिंसेफल ओफ कलेक्टिव रिस्पॉण सेबसिबलिटी है इसमें से Permanent Executive यानि देही मंतरी को मंतरी की जवाब देही legislature को और legislature की जवाब देही जंता को इसमें से अगर आप अफसरशाही हटा देते हो तो फिर जवाब देही की जो ये triple chain of accountability द्वस्त हो जाती है तो ये काम करके सम्विधानिक अपराग एक प्रकार से सरकार ने किया है सर मेरा आखरी भाग ये कैसे एक administrative हारा की रिए एक administrative गतिरोत पैदा करता है ये कहता है सिरब उपराजेपाली ट्रांसवर पोस्टिंग करेंगे एक समीती के माध्यम से यानि कि अफसार आप मुख्यमंतरी के नहीं सुनेगा मंतरियों के नहीं सुनेगा अगर आप दिल्ली में किसी के घर में बिजनी नहीं आरी पानी नहीं आरा किसी के बच्चे का स्कूल में दाखिला नहीं हो रहा तो वो उपराजेपाल के पास जाएगा, अपने मंतरी मुख्य मंतरी के पास नहीं जाएगा क्या लोग जानते हैं उपराजेपाल कहा रहता है, उपराजेपाल कौन सी विधानसवा से चुनाब लड़ा, उपराजेपाल ने कौन सा चुनाब जीता लेकिन सारी शक्तियां एक चुनी हुई सरकार से निकाल कर उपराजिपाल को देता है यह आगे कहता है सर यह बिल कि हम LG को सोल डिस्क्रिशन देते हैं स्वयम के वेवेक से फैसले लेने की तमाम शक्तियां आज तक उपराजिपाल और गवर्नर काउंसल आफ मिनिस्टर्स की एड एन एडवाईस से बाद दे थे लेकिन यह बिल उपराजिपाल को सूपर सीडिंग पावर देता है आगे सर यह बिल जितने भी ब्यूरोक्राट्स है उन्हें एक जुडिशल अथॉरिटी बना देता है यह कहता है अफसर शाहित है कि मंतरी का फैसला सही है कि मंतरी का फैसला गलाता है और अगर अफसर को मंतरी का कोई फैसला पसंद नहीं आया तो अफसर मंतरी का फैसला लागू करने से मना कर सकते हैं और सर ये बिल, अथोरिटी, कमिशन्स और कॉर्परेशन्स बनाने की तमाम गठन करने की न्यूकती करने की शक्तियां सारी की सारी केंदर सरकार को दे देता है यानि की सरकार की चाबी एक परकार से केंदर सरकार को हाथ में पकड़ा देता है सर मानिय ग्रैम मंतरी जी ने कहा था कि आम आदनी पार्टी एक सुपारी सी जितनी पार्टी है सुपारी जितनी छोटी सी पार्टी है सर ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो आजाद भारत के इतिहास का fastest growing political start-up कहलाती है ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने तीम बार भाजपा को दिल्ली में आराया और दो बार 2015 और 2020 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़ी जनाजेश की सरकार बनाई ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने पंजाब में भाजपा को लगबग शुने पर लाकर खड़ा कर दिया ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो 10 साल में राष्टे पार्टी बनी ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसके 161 विधायक और 11 सांसद है वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसका काम देखने के लिए First Lady of United States of America और United General के पूर प्रमुख बान की मून आते हैं सर्थ सर, मैं आज अपने साथी जो आंदर प्रदेश और उडिसा की सरकार चलाते हैं आगकी जरूर कुछ मजबूरिया रह 나올 और जिसके चलते हैं आप ने यह फैसला लिया इस सरकार के इस बिल का समर्थन करने में कुछ तो मजबूरिया रही और यह फिरौरिय यूववफा नहीं होता लेकिन मैं आपको कहना चाता हूं कि आग जब लगेगी तो बहुत दूर तक जाएगी रात इंदौरी साथ का एक बड़ा मतपून शेयर है अगर खिलाफ है होने दो जान थोड़ी है ये सब धुआ है आस्मान थोड़ी है लगेगी आग तो आएंगे कई घरजद में यहां सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है लेकिन जब आपके घर में हाग लगेगी आमादनी पार्टी आपके साथ खड़ी होगी है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ और सर मैंने अपनी बात शुरू करी थी महबारत के एक अंच्स्ते मैं समाप भी महबारत के एक अंच्स्ते करूँगा सर सर बीच कुरुक्षेतर के मैदान में जब युद प्रारम होने वाला था तो युदिश्टर ने शंकनात करने से पहले एक घोशना करी और कहा कि ये धर्म धर्म की लड़ाई है मेरी सेना में खड़े मेरे पीछे जितने युदधा है अगर उने लगता है कि धर्म मेरे साथ नहीं कौरवों के साथ है तो मेरी सेना छोड़कर सामने वाली मेरी दुश्मन की सेना में जाकर खड़े हो जाएं उनकी ओर से युद करें और अगर कौरव सेना में कोई योद्धा है जिसे लगता है कि धर्म युदिष्टिर के साथ है पांडवों के साथ है तो आप कौरवों की सेना छोड़कर मेरी सेना में आईए मैं बाहें पहला कर आपका स्वागत करूँगा उस समय कौरवों का एक भाई यूद्सू कौरव स सेना छोड़कर पांडवों की ओर आया और पांडवों की ओर से यूद्ध लड़ा मैं उसी बात का धिकर करते हूए आज इस सदन में बैठे तमाम सांसेद्धों के ना चाहता हूँ राज्य सवार्य कांसल और स्टेट्स है हरों जादा जिमेदारी बंती है राज्यों की अ आज ये इतना संबेदानिक और गेर कानूनी बिल्ला अगर ये सफल हो गया तो हो सकता है आज के बाद आने वाले समय में ये लोग देश में चुना भी ना कराएं चुना भी प्रक्रिया को खतम करने से बहुत बार शुक्रिए